अपने बच्चों की जो प्लैन बूखे उसमें ये सेट ड्रो करके देना है और अपने बच्चों के पास कलर करवाना है काद देना है इस तरह से आपको ट्राइंगल रेक्टेंगल सरकल ड्रो करके देना है और अपने बच्चों के पास कलर करवाना है तो चलो बच्चो हम कलर करना स्टाइट करें आपको भी मेरे साथ कलर करते जाना है तो सबसे पेले हम कहां पे कलर करेंगी कौन से से में कलर करेंगी रेक्टेंगल में कलर करेंगी यह कौन से भी रेक्टेंगल तो रेक्टेंगल में हम कौन सा कलर करेंगी rectangle में हम red color करेंगे कौनसा color करेंगे red color देखो बच्चों यह कौनसा color है red color तो चलो आपी मेरे साथ color करते जाओ और यह कौनसा shape है rectangle आपको धीरे धीरे color करना है color बाहर नहीं जाना जाए इस तरह से आपको धीरे धीरे पूरे rectangle में red color करना है तो देखो बच्चों यह rectangle में red color तो हो गया दूसरा rectangle का पर है डूंडो दो आपको याद ही यह कौनसा shape है rectangle देखो दूसरा rectangle यहाँ पर है इसमें भी हम red color करेंगे कौनसा color करेंगे red color तो चलो बच्चों आप भी मेरे साथ करते जाओ और आपको अपनी मुम्मी को बोलना है कि आपकी जो plane book है उसमें shape broker कर दिये और उसमें आपको color करना है तो देखो बच्चों इस तर इस आपको दीरे-दीरे color करते जाना है और color बाहर न निकल जाए उसका आपको ध्यान रखना है तो देखो बच्चों दोने ही rectangle में red color हो गया है अब हम कौन से shape में color करेंगे अब हम triangle में color करेंगे यह कौन सा shape है ट्राइंगल और दूसरा triangle कहा पर है देखो यहाँ पर है कौन सा shape है ट्राइंगल उसमें हम कौन सा कलर करेंगे परफल कलर करेंगे कौन सा कलर करेंगे बच्चो परफल कलर तो चलो आप भी मेरे साथ करते जाओ देखो बच्चो इस तरह से आपको दीरे दीरे कलर करते जाना है कलर बाहर नहीं जाना चाहिए उसका आपको ध्यान रखना है इस तरह से आपको पूरे ट्राइंगल में परपल कलर करना है और दूसरा ट्राइंगल है उसमें भी आपको परपल कलर करना है देखो बच्चो इस ट्राइंगल में परपल कलर हो गया अब कभी ओ गया होगा अब भी मेरे साथ कर रहे थे ना अब हम दूसरे ट्राइंगल में कलर करेंगे उसमें भी आपको परपल कलर करना है तो देखो बच्चो दोने ही ट्राइंगल में परपल कलर हो गया तो बच्चो नेक्स्ट हम कौनसे शेप में कलर करेंगे ओवल शेप में कौनसा शेप है ओवल उसमें आपको कलर करना है उसमें हम कौनसा कलर करेंगे उसमें हम पिंक कलर करेंगे कौन सा कलर करेंगे बच्चो पिंक कलर ये कौन सा कलर है पिंक कलर और ये शेप कौन सा है ओवल तो जलो अभी मेरे साथ ओवल शेप में पिंक कलर करते जाओ है इस तरह से आपको धीरे दीरे यह शेफ में कलर करना है कि कुछ है कि आपको जोभी कलर पसंदों वह कलर आप کر सकते हो तो बच्चों यह पूरे शेफ में आपको कलर करकर कंपलेट करना है तो देखो बच्चो ये ओवल शेप में पिंक कलर हो गया है आप कभी हो गया होगा आप पे मेरे साथ कलर कर रहे दिना अब हम कौन शेप में कलर करेंगे ये शेप में ये शेप कौन सा है स्क्वेर, कौन शेप है ये बच्चो स्क्वेर बच्चो आपको याद रखना है ये रेक्टेंगल है ये ट्राइंगल है ये ओवल है और ये स्क्वेर है स्क्वेर में हम कौन सा कलर करेंगे स्क्वेर में हम ग्रीन कलर करेंगे कौन सा कलर करेंगे ग्रीन कलर तो चलो बच्चो आप भी मेरे साथ करते जाओ इस तरह से आपको धीरे धीरे कलर करना है कलर बाहर नहीं जाना चाहिए देखो स्क्वेर में ग्रीन कलर कम्प्लिट हो गया अब हम निटेजूस शेफ ही उसमें कलर करेंगे तो देखो बच्चो यह कौनसा सेफ ही एक्जगौन कौनसा है एक्जगौन उसमें हम कौनसा कलर करेंगे बच्चो उसमें हम पैरोट कलर करेंगे कौनसा कलर करेंगे पैरोट कलर यह है पैरोट कलर और ये कौन सा शेफ है, हेक्जागोन तो आपको हेक्जागोन में पेरोट कलर करना है तो देखो बच्चो, ये एक्जागोन में हमारा पेरोट कलर कम्प्लेट हो गया अब ये लाश्ट कौन सा शेफ है, वो तो आपको आता ही होंगा ये है सर्कल, ये कौन सा शेफ है बच्चो, सर्कल, उसमें हम कौन सा कलर करेंगे यलो कलर करेंगे कौन सा कलर करेंगे यलो कलर तो देखो बच़ोई इस तरह से आपको धीरे धीरे कलर करते जाना है कलर कई से भी बाहर ना निकले उसका आपको ध्यान रखना है ये जो कलर है वो शेप से बाहर नहीं जाना चाहिए तो देखो बच़ो सरकल में यलो कलर कम्पलिट हो गया तो बच़ो आपको शेप का नाम आता है तो जोलो एक बार हम ये जो शेप है वो फिर से आइडेंटिफाइव करते है देखो ये फर्स्ट कौनसा शेप है रेक्टेंगल कौनसा है रेक्टेंगल और दूसरा रेक्टेंगल कहां पर है ये रहा ये दोनों रेक्टेंगल है और ये कौन सा शेप है ट्राइंगल कौन सा शेप है ट्राइंगल उसमें आपको परपल कलर करना है रेक्टेंगल में आपको रेड कलर करना है और ये कौन सा शेप है ओवल उसमें आपको पिंक कलर करना है और ये है स्क्वेर उसमें आपको green color करना है और नीचे कौन शाशेप है यह? Hexagon उसमें आपको parrot color करना है और last यह है circle उसमें आपको yellow color करना है तो बच्चो आपको यह जो आपकी plan book है उसमें यह shape color करकर complete करना है अब हम next वीडियो में मिलेंगे मिलें हुआ आपको यहाँ आपको है